Hi real cricket 24 fans, तो कैसे हैं आप सब लोग। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे Real Cricket 24 के अंदर जो Shot Map है उसका आप किस तरह से इस्तेमाल कर सकते हैं। आज की इस वीडियो में मैं आपको डिटेल के साथ बताऊंगा, तमाम का तमाम ऑप्शंस बताऊंगा कि उनको आपने किस तरह से सेव करना है। और जो जिनका इशू आ रहा है कि वो शॉट को सेव नहीं कर पा रहे, वो ये वीडियो लाजमी शुरू से लेकर लास्ट तक देखें ताकि उनको शॉर्ट मैप्स के ऑप्शन को इस्तेमाल करने का पता चल जाए और वो है अपनी शॉट सेव कर पाएँ। बाकी आपसे रिक्वेस्ट है, चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करके बेल आइकन को लाजमी प्रेस कर दें ताकि जो भी इस तरह की वीडियो आए उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। आप अपने भाई को सपोर्ट करें और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को लाजमी प्रेस कर लें। तो यहाँ पर अब हम करते हैं बात Shot Map के बारे में। तो सबसे पहले जो ऑप्शन हमें शो हो रहा है, जो सबसे पहले ऑप्शन आता है Real Cricket 24 के Shot Map के अंदर, वो है preset 1, preset 2, premium 1, premium 2, premium 3। ये क्या चीज़ है, ये इसका क्या इस्तेमाल है? इसका इस्तेमाल ये है कि आप इसमें अपनी शॉट्स को सेव कर सकते हैं। प्रीसेट 1 में आप अलग तरह की शॉट सेव कर सकते हैं, प्रीसेट 2 में आप अलग तरह की शॉट को सेव कर सकते हैं। तो उम्मीद करता हूँ ये बात आपको समझ आ गई होगी। उसके बाद हम बात करते हैं बैट्समैन टाइप की। तो मैं आपको यहाँ पर एक बात पहले बता दूँ कि जिन लोगों को शॉट सेव नहीं करना आ रहा वो ये वीडियो शुरू से लेकर लास्ट तक लाजमी देखें, क्योंकि उन लोगों को जब तक वो लोग ऑप्शन इन ऑप्शन का इस्तेमाल नहीं उनको पता चलेगा वो वो आप अपनी शॉट सेव नहीं कर पाओगे। ये बात अभी मैंने आपको क्लियर कर दी, ये वीडियो शुरू से लेकर लास्ट तक लाजमी देखनी है। उसके बाद नंबर 2 पर जो ऑप्शन आता है यहाँ पर आपको शो हो रहा है बैट्समैन टाइप। बैट्समैन टाइप में आपको पता है Real Cricket की जो बैट्समैन की टाइप्स है वो चार तरह की होती हैं, जो कि आप अपनी मोबाइल स्क्रीन के ऊपर देख रहे हैं। तो ये बात आपने लाजमी जहन में रखनी है जब आप कोई भी शॉट सेव कर रहे होते हैं, इस बात को आपने लाजमी याद रखना है कि आप किस बैट्समैन के लिए शॉट को सेव कर रहे हैं। अब जैसा कि आप देख सकते हैं कि मैं ब्रूट शॉट ब्रूट प्लेयर के लिए जो है शॉट को सेव करना चाहता हूँ, या फिर रेडिकल बैट्समैन के लिए शॉट को सेव करना चाहता हूँ। तो हम यहाँ पर रेडिकल बैट्समैन के लिए शॉट को सेव करते हैं। तो बैट्समैन टाइप में मैंने रेडिकल सेलेक्ट कर लिया। अब हमने रीजन को सिलेक्ट करना है, डायरेक्शन को सिलेक्ट करना है। यहाँ से ये जो सर्कल है इसको आपने सेलेक्ट करना है और जिस डायरेक्शन में आपने जो है शॉट को सिलेक्ट करना है वो वाली डायरेक्शन की तरफ मूव कर देना है। ये एरो, वाइट एरो यहाँ पर आप देख सकते हैं, इस तरह आपने मूव करना है, ठीक है। वो आपने एरो उस तरफ जो है करना, वो रीजन जो है वो सिलेक्ट हो जाएगा। उसके बाद जो ऑप्शन आता है आप अपनी मोबाइल स्क्रीन के ऊपर देख रहे हैं, वो है प्रीव्यू। यहाँ पर आप देख सकते हैं जैसे हम शॉट को सिलेक्ट करेंगे उसके बाद हमने ये देखना होता है यहाँ से प्रीव्यू करके कि वाकई जो शॉट हम सेलेक्ट कर रहे हैं वो कौन सी है। उसके बाद जो अब मैं आपको बात बता रहा हूँ वो आपने देखनी है और जहन में ये रखनी है शॉट को सेव करते हुए शॉट टाइप। आप जो शॉट है वो पुश के लिए पुश शॉट सेव कर रहे हैं, लॉफ्ट शॉट सेव कर रहे हैं या स्ट्रोक शॉट सेव कर रहे हैं। अब यहाँ पर आपको मैं दिखा देता हूँ कि मैं लॉफ्ट शॉट सेव कर रहा हूँ, ठीक है। लॉफ्ट शॉट किस बैट्समैन के लिए? रेडिकल बैट्समैन के लिए कौन से शॉट सेव कर रहा हूँ? लॉफ्टेड शॉट सेव कर रहा हूँ। और कौन सी डायरेक्शन में सेव कर रहा हूँ? ये mid point, deep mid point के ऊपर मैं सेव कर रहा हूँ। इस डायरेक्शन के ऊपर मैं शॉट को सेव कर रहा हूँ। ये तीन बातें आपने जहन में रखनी है लाजमी। उसके बाद यहाँ पर जो ऑप्शन आते हैं front foot, back foot, special shot, ये तीन ऑप्शन आपके पास आ रहे हैं। तो यहाँ पर फ्रंट फुट के लिए आप देखें कौन सी शॉट आपने सेलेक्ट करनी है। राइट साइड की तरफ करेंगे तो शॉट जो है चेंज हो रही है। यहाँ पर आप देख सकते हैं four eighty one, two seventy four और जो है थ्री सेवन सेवन। कौन सी शॉट आप सेलेक्ट करना चाहते हैं, यहाँ आपने शॉट को सिलेक्ट करना है इस तरह और उसके बाद प्रीव्यू के ऑप्शन के ऊपर सेलेक्ट करोगे तो आप देख पाओगे जो है शॉट सेलेक्ट हो जाएगी। तो यहाँ पर हमारा रीजन जो है वो डीसेलेक्ट हो गया था, तो यहाँ पर मैं मिड विकेट के ऊपर जो है शॉट को सिलेक्ट कर रहा हूँ। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं बैट्समैन की टाइप, मैं दोबारा दोबारा ये बात रिपीट कर रहा हूँ ताकि ये बात आपको समझ आ जाए। बैट्समैन टाइप कौन सी है? रेडिकल है। शॉट कहाँ किस रीजन में सेलेक्ट कर रहा हूँ? डीप मिड विकेट के ऊपर। और शॉट टाइप कौन सी है जी? लॉफ्ट शॉट के लिए ये मैं शॉट सेव कर रहा हूँ। और अब मैं फ्रंट फुट के ऊपर कौन सी शॉट, ये जो हेलीकॉप्टर शॉट लगाना चाहता हूँ, और यहाँ पर प्रीव्यू करते हैं। फोर्टी नाइन पे के ऊपर ये वाली शॉट है, वन सिक्सटी थ्री के वन थर्टी सिक्स के ऊपर यहाँ पर आपने प्रीव्यू कर लेना, ये वाली शॉट है। तो मैं जो है फ्रंट फुट के ऊपर हेलीकॉप्टर शॉट सेव करना चाहता हूँ, यहाँ ये वाली फोर्टी हो गया है। अब बैक फुट शॉट के लिए यहाँ पर आप बाउंसर को इस्तेमाल करना चाहते हैं, फोर फोर सिक्स रख लें, अदरवाइज़ आप शॉट को चेंज कर सकते हैं। तो ये शॉट ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं प्रीव्यू, तो ये शॉट सेव हो गई है। और उसके बाद आप स्पेशल शॉट भी आप सेव कर सकते हैं। कौन सी शॉट आपने सेलेक्ट करनी है वो आप देख सकते हैं, ये वाली शॉट और ये वाली शॉट, ठीक है। अब आपको ये तीन शॉट्स मैंने सेव कर दिए हैं। अब मैं सेव करता हूँ, यहाँ पर आप देख सकते हैं सेव करता हूँ। अब हम दोबारा Shot Map में जाते हैं और देखते हैं कि जो Shot Map के अंदर जो हमारी शॉट है वो सेव हुई है या नहीं। Shot Map के अंदर मैं सेलेक्ट करता हूँ। यहाँ पर मैंने किस प्लेयर के लिए मैंने शॉट सेव की थी? रेडिकल के लिए। रेडिकल मैंने सेलेक्ट कर लिया। किस डायरेक्शन में मैंने शॉट सेव की थी? मिड विकेट के ऊपर मैंने सेलेक्ट की थी, ठीक है। कौन सी शॉट मैंने सेव की थी? से, शॉट सेव की थी, लॉफ्टेड शॉट्स मैंने सेव की थी। और यहाँ पर आप देख सकते हैं हेलीकॉप्टर शॉट्स फ्रंट फुट के लिए मैंने की थी, बाउंसर्स के लिए मैंने शॉट सेव की थी फोर फोर सिक्स और वन सेवेंटी टू, ये शॉट्स मैंने सेव की थी। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मेरी जो शॉट है वो सेव हो चुकी है। अब आप गलती क्या करते हो, यहाँ पर मिसाल एक मैं मिसाल देता हूँ ताकि आपको समझ आ जाए कि जो शॉट है वो आपसे सेव क्यों नहीं हो पाती। तो उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को लाजमी प्रेस कर दें। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा, आपसे आपका बहुत बहुत शुक्रिया होगा। तो चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर दें। तो मिसाल अब मैं दे देता हूँ कि आपने यहाँ से जो शॉट है वो ब्रूट प्लेयर्स के लिए सिलेक्ट की होती है और वहाँ पर आप जो आपका जो बैट्समैन होता है वो होता है रेडिकल या बैलेंस, तो इस वजह से वो आप शॉट प्ले नहीं कर पाते। और उसके बाद एक और रीज़न हो सकती है, आपने शॉट मिसाल के तौर पर आप बैट्समैन सही यूज़ कर रहे हैं, सही जो है इस्तेमाल कर रहे हैं, लेकिन आप शॉट जो है स्ट्रोक खेल रहे हैं या पुश खेल रहे हैं, आपने शॉट लॉफ्ट सेव की हुई है, ठीक है, ये इश्यूज़ आते हैं। अगर ये इश्यूज़ आपको पता चल जाएँ तो आप अपनी हर शॉट को सेव कर सकते हैं। अब मैं आपको बता देता हूँ कि जो बैट्समैन की टाइप्स हैं वो हमें कैसे पता चलेगा कि कौन सा बैट्समैन किस टाइप का है। बाबर आज़म की अलग टाइप है, फ़खर ज़मान की अलग टाइप है, विराट कोहली की अलग टाइप है। विराट कोहली और बाबर आज़म जो है बैलेंस प्लेयर हैं, ठीक है। फ़खर ज़मान और जो है जो सिक्सेस लगाते हैं वो ब्रूट प्लेयर्स हैं। ये हमने किस तरह पता करना है कौन सा प्लेयर किस कैटेगरी के अंदर आता है। इस चीज़ को देखने के लिए हम जब मैच स्टार्ट करते हैं उस वक्त जो है हमारे सामने बैट्समैन की सारी कैटेगरीज आ जाती हैं, वो आपको दिखा देता हूँ कि वो कहाँ पर आती हैं। तो यहाँ पर हम मैच को स्टार्ट करते हैं, ठीक है जी। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैच की टाइप शो हो रही हैं। सॉरी, मैं मैच की टाइप कह रहा हूँ, बैट्समैन की टाइप। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं बैलेंस प्लेयर बी एल यानी कि balance player, B R U brute player, R A D radical player. तो यहाँ पर आपने देख लेना है कि कौन सा विराट कोहली की क्या कैटेगरी है। अगर आप इंडिया से हो तो जिस कंट्री से भी हो आपने अपने प्लेयर्स की पहले कैटेगरी देख लेनी है, तो वो शायद आप उस हिसाब से सेव कर सकते हो। तो बाकी आपने नीचे कमेंट सेक्शन में आपने लाजमी बताना है कि ये वीडियो कैसी लगी है, तो नीचे कमेंट सेक्शन में बताएं। अभी भी आपका कोई क्वेश्चन है तो नीचे कमेंट सेक्शन में आप लाजमी बताएं, तो उसका सोल्यूशन मैं वीडियो बनाकर ले आऊँगा। तो मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए खुदा हाफिज़।